हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आज मैं जो रेसिपी लेकर आई हूँ, यह बहुत ही आसान और खाने में बहुत ही टेस्टी, यम्मी, क्रंची और बहुत ही जल्दी बनने वाली है। इसे बच्चे, बड़े सभी बहुत ही पसंद करेंगे। ये आप बचे हुए चावल से बना सकते हैं या आपके दोपहर के चावल भी कभी-कभी बच जाते हैं तो आप उससे भी इस रेसिपी को बना सकते हैं। या फिर कभी आपके पास थोड़े पुलाव वगैरह बच जाते हैं तो आप उससे भी ये रेसिपी बना सकते हैं। यह खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है फ्रेंड्स, आप इसे ज़रूर एक बार ट्राई करें। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो please like, subscribe, share and comment ज़रूर करें और हमें बताएँ कि हमारी रेसिपी आपको कैसी लग रही है। चलिए अब ज़्यादा बातें ना करते हुए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमें सबसे पहले लेना है दोपहर के बचे हुए चावल, या आप फ्रेश चावल भी ले सकते हैं। उबले हुए यहाँ पर हमने चावल लेने हैं। यहाँ पर मैंने एक बाउल लिया है। बाउल में हमने दोपहर के बचे हुए चावल लिए हैं। अब हमें यहाँ उबले हुए चावल को मैशर की सहायता से मैश कर लेना है। यहाँ पर इसे हमें अच्छी तरह मैश करना है ताकि उबले हुए जो चावल है उसके दाने अच्छे से मैश हो जाए। चावल अच्छे से मैश हो चुके हैं। अब हम यहाँ पर लेंगे दो बड़े चम्मच सूजी के। सूजी डालने से टिक्की आपकी क्रिस्पी और क्रंची बनेगी और इसका स्वाद भी बढ़ जाता है। सूजी डालने के बाद इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है ताकि ये चावल में अच्छे से पूरी तरह मिक्स हो जाए और फिर हमें इसे थोड़ी देर के लिए रेस्ट देना है ताकि सूजी अच्छे से फूल जाए। इसमें हमें पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है।
सूजी और चावल को मैंने पाँच दस मिनट के लिए रेस्ट में रखा था। सूजी अच्छे से फूल चुकी है। अब हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ प्याज और साथ में ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और साथ में ऐड करेंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च। हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आप ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हैं तो मिर्च आप थोड़ी और डाल दें।
साथ में ऐड करेंगे यहाँ पर कुछ मसाले। तो यहाँ पर सबसे पहले हम डालेंगे थोड़ी सी काश्मीरी लाल मिर्च और फिर हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर और फिर हम इसमें डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक।
फिर हम इसमें ऐड करेंगे गरम मसाला और साथ में ऐड करेंगे एक चम्मच चाट मसाला और फिर हम इसमें ऐड करेंगे करी पत्ता। अगर आपको करी पत्ता पसंद है तभी डालें, अगर नहीं पसंद है तो आप इसकी जगह हरा धनिया भी काट कर डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने करी पत्ते को बारीक बारीक कट करके डाला है। आप चाहे तो ऐसे भी डाल सकते हैं, लेकिन मुझे इस तरह काट कर डालना पसंद है तो इसलिए मैं इसे काट दे रही हूँ। इन सारी चीज़ों को डालने के बाद इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। यहाँ पर हम एक चीज़ और ऐड करेंगे कॉर्नफ्लावर का। इससे इसकी बाइंडिंग बहुत अच्छे से होती है। अगर आपके पास कॉर्नफ्लावर नहीं है तो इसकी जगह आप मैदा या फिर चावल का आटा भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं। अब हम इसके टिक्की बनाएँगे। तो यहाँ पर हमने हाथ में थोड़ा सा ऑयल लगा लिया है। अब हम इस मिक्सचर का थोड़ा थोड़ा पोर्शन लेकर टिक्की का शेप देंगे इसे। तो इस तरह आप थोड़े थोड़े पोर्शन लेकर टिक्की बना लें। टिक्की आप अपने मन पसंद के अनुसार गोल, चौकोर जिस तरह बनाना चाहते हैं वैसी शेप आप दे सकते हैं।
देखिए, इस तरह से हमने टिक्की बना ली है और इस तरह एक एक करके हमें सारी टिक्कियाँ बनाकर तैयार कर लेनी है।
सारी टिक्कियाँ बनकर तैयार है। देखने में ही कितनी अच्छी लग रही है तो खाने में कितनी स्वादिष्ट होगी। यहाँ पर मैंने पैन में ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है। ऑयल जब अच्छे से गर्म हो जाए, तब हम इन टिक्कियों को एक एक करके इसमें फ्राई करेंगे। टिक्की बनाते समय हमेशा टेम्परेचर हमें हाई नहीं रखना है, इसे लो टू मीडियम टेम्परेचर में हमें फ्राई करनी है, क्योंकि हाई टेम्परेचर रहेगा तो ये जल जाएगा। तो इसलिए हमें मीडियम फ्लेम पर ही इसे फ्राई करना है ताकि ये अच्छे से क्रिस्पी हो जाए और अंदर से अच्छे से पक भी जाए। जब टिक्कियाँ एक साइड से सुनहरी हो जाए तब हमें इसे टर्न करना है। टर्न करते समय हमें बहुत ध्यान रखना है ताकि ये टूटे नहीं। देखिए, इस तरह मैंने सारी टिक्कियों को टर्न कर दिया है। अब हमें दूसरी साइड भी इसे अच्छी तरह क्रिस्पी कर लेना है। सारी टिक्कियाँ अच्छे से क्रिस्पी हो चुकी है। आपको देखने से ही पता चल रहा है टिक्की कितनी कुरकुरी बनी हुई है। अब हम इसे प्लेट में निकाल लेते हैं। देखिए, सारी टिक्कियों को मैंने सर्व कर लिया है। इस तरह आप भी इंजॉय करें इन टिक्कियों को खाकर और हमें बताएँ कि आपको ये कैसी लग रही। तो मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।